नमस्कार, मेरा नाम प्रिंस मिश्रा है और आप ek news24 देख रहे हैं। अभी हम लोग जो है पुराना सचिवालय में मौजूद हैं। आज जो है भूमि एवं राजस्व मंत्री दिलीप कुमार जायसवाल ने प्रेस वार्ता को संबोधित किया था। साथ ही साथ जो भूमि एवं राजस्व मंत्रालय में जो है दस हज़ार रिक्तियों को जो है भर्ती प्रक्रिया जो है पूरी कर ली गई है। साथ ही साथ जो पद है उसका जो है विवरण है, इसमें जो है विशेष सर्वेक्षण अमीन जो है आठ हज़ार पैंतीस और विशेष सर्वेक्षण कानून नगो जो है चार सौ अंठावन और विशेष सर्वेक्षण सहायक पदाधिकारी तीन सौ तिरपन है और विशेष सर्वेक्षण लिपिक जो है सात सौ बयालीस है। ऐसे में लगभग जो है दस हज़ार रिक्तियों का जो फुलफिल है अब भूमि एवं राजस्व मंत्रालय में किया जाएगा। साथ ही साथ उनका ये कहना था कि लगातार जिस तरीके से जमाबंदी में या तमाम जो समस्याएं रजिस्ट्री में या तमाम चीज़ों को लेकर जो कठिनाइयाँ जो कठिनाइयों का जो सामना करना पड़ रहा था, अब वो जो है निजात लोगों को मिलेगी। पहले जो है दिलीप कुमार जायसवाल क्या कुछ कह रहे हैं, उनके बयानों को सुनाते हैं।
और सारा भ्रष्टाचार का डीलिंग 20 साल 25 साल में रहने के कारण वो वहां पर जो है उसका एक्सपर्ट हो गया था। हमने फैसला लिया कि 30 जून तक जो भी राजस्व कर्मचारी नगर पंचायत, नगर परिषद, नगर निगम इलाके के अंचल में हैं, दो वर्ष से ज्यादा कोई भी राजस्व कर्मचारी शहरी इलाके में, चाहे वो नगर पंचायत हो, नगर परिषद हो, नगर निगम हो, दो वर्ष से ज्यादा वो कर्मचारी वहां नहीं रहेगा। दो वर्ष के बाद उनको देहाती पंचायत में भेजा जाएगा। और करीब करीब 18 जिला पदाधिकारी ने इसका आदेश का पालन करके सभी राजस्व कर्मचारी को हटाकर कंप्लायंस भी भेज दिया है। और 30 जून तक जो है सभी लोग, सभी राजस्व कर्मचारी को अपने अपने अंचल से स्थानांतरित कर दिया जाएगा और करीब करीब 50% से ज्यादा पालन भी हो चुका है। इसके साथ साथ तय सीमा पर आवेदन का निष्पादन नहीं करने वाले अधिकारियों के खिलाफ हमने दंड का जो प्रावधान हमारे यहां है उसका कड़ाई से अब पालन किया जाएगा। और करीब तीन दर्जन सीओ को, बिहार के तीन दर्जन सीओ को इसके लिए सजा की कार्रवाई शुरू हो गई है। और जो भी राजस्व अधिकारी, जो भी अंचल अधिकारी और जो भी अप-, भूमि अपर समाहर्ता, जिनके स्तर पर किसी भी तरह का देर निष्पादन में होगा, उनको तुरंत उस पर कार्रवाई की जाएगी, जिसमें कि तीन दर्जन पदाधिकारियों पर हमने पंद्रह दिन के अंदर कार्रवाई शुरू कर दिया है। अंचल स्तर पर अभी भी बहुत सारे मामले लंबित हैं, क्योंकि पोर्टल पर सब कुछ दिखाई पड़ता है। पूरे बिहार में कितने लोगों ने म्यूटेशन के लिए अप्लाई किया, कितने लोगों ने जमाबंदी के लिए अप्लाई किया। तो मैं जब इस कुर्सी पर बैठा तो मैंने पहला दिन कह दिया कि ये मंत्री का कुर्सी भ्रष्टाचार नहीं करेगा।
मंत्री अगर ईमानदार होंगे, मंत्री का कुर्सी अगर ईमानदार होगा तो हम तभी ईमानदारी की बात करेंगे। तो मैंने तो अपने लिए कहा कि मैं इस कुर्सी को जब तक हूं इस कुर्सी पर दाग नहीं लगने दूंगा और किसी भी भ्रष्टाचारी पदाधिकारी को बख्शूंगा भी नहीं, किसी भी सूरत में नहीं बख्शूंगा, चाहे उसका कितना भी बड़ा अप्रोच हो, चाहे किसी के द्वारा उसके लिए पैरवी किया जाए, वो इसे कर्मचारी और वैसे अधिकारी पर कार्रवाई होगा। और ये कार्रवाई शुरू हो गया है। वो सारा सूची हम आप लोग को भी उपलब्ध कराएंगे, तीन चार दिन के अंदर उपलब्ध कराएंगे। अब जो एक सबसे बड़ी बात है कि आए दिन बिहार में जमीन माफिया के द्वारा जो ओरिजिनल जमीन के मालिक हैं उनको तंग तबाह किया जाता है, उसकी हत्या की जाती है। और अभी एक हत्या रुपौली विधानसभा में भवानीपुर में गोपाल यादुका का हुआ। नकली केवाला का एक बहुत बड़ा रैकेट बिहार के अंदर दो तीन वर्षों से बहुत ही सक्रिय हो गया है। पचास साल सौ साल पहले का केवाला का जो है वो एकदम सेम टू सेम उसी हैंडराइटिंग में और उसी तरीके से कोई टेक्निकल एक्सपर्ट है जो आपको 100 साल पहले का भी केवाला उसी सारे same handwriting and same style में निकाल देता है। अब 100 साल पहले का, 50 साल पहले का कोई केवाला ला करके और हमारे राजस्व कार्यालय में देता है कि इसका म्यूटेशन कराएंगे, तो म्यूटेशन करने के पहले जब निबंधन कार्यालय में पूछा जाता है तो निबंधन कार्यालय बताता है इसका रिकॉर्ड तो मेरे पास है ही नहीं, लेकिन वो पता लग जाता है कि नहीं इस नंबर का केवाला तो है, लेकिन केवाला के अंदर नाम और आधार सारा चीज चेंज हो जाता है उसमें। और अभी पूर्णिया में और विभिन्न डिस्ट्रिक्ट में करीब एक दर्जन नकली केवाला का मामला पकड़ाया है, जिसे इस नकली केवाला बनाने वाले रैकेट ने 20 लाख, 30 लाख, 25 लाख लेकर उस नकली केवाला को जनरेट किया है। तो ये नकली केवाला के रैकेट पर लगाम लगाने के लिए हमने अभी पदाधिकारी को निर्देश दिया है कि अगर किसी का जमीन पर हक अपना दिखाता है तो 20 साल से 20 साल से पहले का कोई केवाला अगर लेकर आता है और 20 साल तक वो किसी तरह का म्यूटेशन पर जमाबंदी के लिए अप्लाई नहीं किया है, हमारा जमीन है और हम 20 साल तक सोए हुए हैं कि हम आज आजकल तो ऑनलाइन सब कुछ हो रहा है, लेकिन पहले जब नहीं होता था तो मैंने आदेश दिया कि 20 साल के ऊपर का जो भी केवाला बिना किसी राजस्व विभाग के सिस्टम में आए लेकर आता है तो पहले उसके एडिशनल कलेक्टर जांच करेंगे। इतनी कम संख्या में वहां पर हमारे पास अमीन, कानूनगो और इस तरह करके विशेष सर्वेक्षण सहायक, बंदोबस्त पदाधिकारी कर्मचारी था ही नहीं और किसी तरह हम काम चला रहे थे। सरकार ने फैसला लिया कि करीब दस हजार विभिन्न कर्मियों का, जिसमें विशेष सर्वेक्षण अमीन आठ हजार पैंतीस, विशेष सर्वेक्षण कानूनगो चार सौ अंठावन, विशेष सर्वेक्षण सहायक बंदोबस्त पदाधिकारी तीन सौ तिरपन और विशेष सर्वेक्षण लिपिक सात सौ बयालीस, ऐसे अड़तीस जिले में हम लोगों ने करीब करीब दस हजार लोगों की नियुक्ति का प्रोसेस पूरा कर लिया है और इसी महीने के अंत तक इनको पटना में ज्ञान भवन में बुलाकर हमारे माननीय मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार जी के कर कमलों से नियुक्ति पत्र उनको दिया जाएगा। और जब ये दस हजार कर्मचारी और पदाधिकारी अपने काम को शुरू करेंगे तो हमें व्यवस्था को तंदुरुस्त, व्यवस्था को मजबूत करने में, चुस्त दुरुस्त करने में बहुत आसानी होगी। तो ये एक सूचना है कि राजस्व विभाग के द्वारा बहुत ही बड़ी संख्या में विभिन्न कर्मचारी और पदाधिकारियों का पदस्थापन और उनको नियुक्ति हम देने जा रहे हैं। राजस्व न्यायालय चलता है, क्योंकि जब कोई भूमि का वाद विवाद होता है तो सीओ का न्यायालय होता है, न्यायिक व्यवस्था होता है, एलआरडीसी का होता है, एडिशनल कलेक्टर का होता है, कलेक्टर और कमिश्नर सभी के यहाँ किसी भी वाद विवाद की सुनवाई होती है। तो देखा जाता था कि निचले स्तर पर सीओ एलआरडीसी के यहाँ कोई भी मामला छः छः महीना एक एक साल तक लंबित है और लोगों का शिकायत होता था कि हमने सीओ के यहाँ शिकायत तो किया है, एलआरडीसी के यहाँ अपील तो किया है, लेकिन अभी तक छः महीना में हमको कोई न्याय नहीं मिला है। और न्याय में देर होने के कारण वाद विवाद होता है और लॉ एंड ऑर्डर तक की समस्या भी उसमें पैदा होती है। तो हमने फैसला लिया है कि जितने भी न्यायिक व्यवस्था हमारे यहाँ पर CO, LRDC, additional collector, collector and commissioner, जिस दिन बाद उनके पास सुनवाई के लिए आएगा और जब तक सुनवाई चलेगा, प्रत्येक दिन उस उनको पोर्टल पर सारी सुनवाई का डिटेल डालना होगा। और जिस दिन न्यायिक प्रक्रिया के तहत वो उसका ऑर्डर करेंगे, जिस दिन ऑर्डर करेंगे उसी दिन शाम तक उस ऑर्डर को पोर्टल पर डालना होगा। ऑर्डर में जब आदेश में जस्टिस डिलेड जस्टिस डिनाइड, तो जब ऑर्डर को पोर्टल पर डालने में लेट होता था तो उसी समय भ्रष्टाचार पनपता था। तो हमने फैसला ले लिया है और 90 दिन में कोई भी अपील का निष्पादन करना के लिए सख्त निर्देश यहाँ से चला गया है और हमने इसको अपने रेगुलेशन रूल्स में भी डाल दिया है कि 90 दिन में आपको किसी भी वाद विवाद का निष्पादन करना होगा। तो ये व्यवस्था हम लोगों ने किया है और आम लोग भी अब पब्लिक डोमेन पे अब सारा चीज उपलब्ध रहेगा। सबसे बड़ी समस्या क्या होती थी कि अगर सीओ ने किसी अपील का सुनवाई किया और उसने उसका ऑर्डर किया, उसके नकल लेने के लिए एक एक महीने दो दो महीने उनको उनके कार्यालय का चक्कर लगाना पड़ता था। माननीय मुख्यमंत्री महोदय के निर्देश पर आपने देखा कि अभी कैबिनेट ने इसको पारित कर दिया और हमें सारा व्यवस्था देने के लिए कैबिनेट ने अपनी सहमति दे दी। अब किसी को भी अपना ऑर्डर, चाहे किसी भी न्यायिक व्यवस्था के तहत CO, LRDC, additional collector, collector के का न्यायालय का हो, उनको अब उसका सर्टिफाइड कॉपी डिजिटल सिग्नेचर के द्वारा जैसे वो अप्लाई करेंगे तो उनको डिजिटल सिग्नेचर के द्वारा वो सर्टिफाइड कॉपी प्राप्त हो जाएगा। यानी अब किसी न्यायालय का चक्कर लगा करके उनको सर्टिफाइड कॉपी के लिए या नकल लेने के लिए कहीं दौड़ना नहीं पड़ेगा। इसके साथ साथ एक जो सबसे बड़ी समस्या थी कि समाहर्ता एवं प्रमंडलीय आयुक्त, कलेक्टर एवं कमिश्नर के राजस्व न्यायालय का कोई पोर्टल पर अभी तक जो है सुनवाई का डिटेल नहीं डाला जाता है। ये अभी एडिशनल कलेक्टर तक हमने किया है। हमने फैसला लिया है कि कलेक्टर और कमिश्नर भी जो अपने अपील की सुनवाई करेंगे, अब उनको भी पोर्टल पर उसको उनके कार्यालय को उस डालना है उस पर, जिससे कि पारदर्शिता बनी रहेगी। इसके साथ साथ इतनी कम संख्या में वहाँ पर हमारे पास अमीन, कानूनगो और इस तरह करके विशेष सर्वेक्षण सहायक, बंदोबस्त पदाधिकारी, कर्मचारी था ही नहीं और किसी तरह हम काम चला रहे थे। सरकार ने फैसला लिया कि करीब दस हजार विभिन्न कर्मियों का, जिसमें विशेष सर्वेक्षण अमीन आठ हजार पैंतीस, विशेष सर्वेक्षण कानूनगो चार सौ अंठावन, विशेष सर्वेक्षण सहायक बंदोबस्त पदाधिकारी तीन सौ तिरपन और विशेष सर्वेक्षण लिपिक सात सौ बयालीस, ऐसे अड़तीस जिले में हम लोगों ने करीब करीब दस हजार लोगों की नियुक्ति का प्रोसेस पूरा कर लिया है और इसी महीने के अंत तक इनको पटना में ज्ञान भवन में बुलाकर हमारे माननीय मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार जी के कर कमलों से नियुक्ति पत्र उनको दिया जाएगा। और जब ये दस हजार कर्मचारी और पदाधिकारी अपने काम को शुरू करेंगे तो हमें व्यवस्था को तंदुरुस्त, व्यवस्था को मजबूत करने में, चुस्त दुरुस्त करने में बहुत आसानी होगी। तो ये एक सूचना है कि राजस्व विभाग के द्वारा बहुत ही बड़ी संख्या में विभिन्न कर्मचारी और पदाधिकारियों का पदस्थापन और उनको नियुक्ति हम देने जा रहे हैं। राजस्व न्यायालय चलता है, क्योंकि जब कोई भूमि का वाद विवाद होता है तो सीओ का न्यायालय होता है, न्यायिक व्यवस्था होता है, एलआरडीसी का होता है, एडिशनल कलेक्टर का होता है, कलेक्टर और कमिश्नर सभी के यहाँ किसी भी वाद विवाद की सुनवाई होती है। तो देखा जाता था कि निचले स्तर पर सीओ एलआरडीसी के यहाँ कोई भी मामला छः छः महीना एक एक साल तक लंबित है और लोगों का शिकायत होता था कि हमने सीओ के यहाँ शिकायत तो किया है, एलआरडीसी के यहाँ अपील तो किया है, लेकिन अभी तक छः महीना में हमको कोई न्याय नहीं मिला है। और न्याय में देर होने के कारण वाद विवाद होता है और लॉ एंड ऑर्डर तक की समस्या भी उसमें पैदा होती है। तो हमने फैसला लिया है कि जितने भी न्यायिक व्यवस्था हमारे यहाँ पर CO, LRDC, additional collector, collector and commissioner, जिस दिन बाद उनके पास सुनवाई के लिए आएगा और जब तक सुनवाई चलेगा, प्रत्येक दिन उस उनको पोर्टल पर सारी सुनवाई का डिटेल डालना होगा। और जिस दिन न्यायिक प्रक्रिया के तहत वो उसका ऑर्डर करेंगे, जिस दिन ऑर्डर करेंगे उसी दिन शाम तक उस ऑर्डर को पोर्टल पर डालना होगा। ऑर्डर में जब आदेश में जस्टिस डिलेड जस्टिस डिनाइड, तो जब ऑर्डर को पोर्टल पर डालने में लेट होता था तो उसी समय भ्रष्टाचार पनपता था। तो हमने फैसला ले लिया है और 90 दिन में कोई भी अपील का निष्पादन करना के लिए सख्त निर्देश यहां से चला गया है और हमने इसको अपने रेगुलेशन रूल्स में भी डाल दिया है कि 90 दिन में आपको किसी भी वाद विवाद का निष्पादन करना होगा। तो ये व्यवस्था हम लोगों ने किया है और आम लोग भी अब पब्लिक डोमेन पे अब सारा चीज उपलब्ध रहेगा। सबसे बड़ी समस्या क्या होती थी कि अगर सीओ ने किसी अपील का सुनवाई किया और उसने उसका ऑर्डर किया, उसके नकल लेने के लिए एक एक महीने दो दो महीने उनको उनके कार्यालय का चक्कर लगाना पड़ता था। माननीय मुख्यमंत्री महोदय के निर्देश पर आपने देखा कि अभी कैबिनेट ने इसको पारित कर दिया और हमें सारा व्यवस्था देने के लिए कैबिनेट ने अपनी सहमति दे दी।
अब किसी को भी अपना ऑर्डर, चाहे किसी भी न्यायिक व्यवस्था के तहत CO, LRDC, additional collector, collector के का न्यायालय का हो, उनको अब उसका सर्टिफाइड कॉपी डिजिटल सिग्नेचर के द्वारा जैसे वो अप्लाई करेंगे तो उनको डिजिटल सिग्नेचर के द्वारा वो सर्टिफाइड कॉपी प्राप्त हो जाएगा। यानी अब किसी न्यायालय का चक्कर लगा करके उनको सर्टिफाइड कॉपी के लिए या नकल लेने के लिए कहीं दौड़ना नहीं पड़ेगा। इसके साथ साथ एक जो सबसे बड़ी समस्या थी कि समाहर्ता एवं प्रमंडलीय आयुक्त, कलेक्टर एवं कमिश्नर के राजस्व न्यायालय का कोई पोर्टल पर अभी तक जो है सुनवाई का डिटेल नहीं डाला जाता है। ये अभी एडिशनल कलेक्टर तक हमने किया है। हमने फैसला लिया है कि कलेक्टर और कमिश्नर भी जो अपने अपील की सुनवाई करेंगे, अब उनको भी पोर्टल पर उसको उनके कार्यालय को उस डालना है उस पर, जिससे कि पारदर्शिता बनी रहेगी। इसके साथ साथ अंचल अधिकारी, भूमि सुधार उपसमाहर्ता, अपर समाहर्ता का सबका पोर्टल अलग अलग था। हम लोगों ने अब एक फैसला ले लिया कि सारे पोर्टल को एक ही पोर्टल पर लाकर अब हम लिंक कर देंगे, जिससे कि अगर किसी तरह का कोई सर्टिफाइड कॉपी में भी छेड़छाड़ किया जाएगा तो सीओ के आदेश को एलआरडीसी पोर्टल पर देख सकते हैं। एलआरडीसी के ऑर्डर में कोई छेड़छाड़ किया जाता है तो एडिशनल कलेक्टर भी, यानी सभी लोग एक दूसरे के से पोर्टल पर लिंक किया जा रहा है और अब एक ही पोर्टल सभी के लिए काम करेगा। इसके साथ साथ प्राय देखा जाता है कि जब जमीन का लोग ऑनलाइन दाखिल खारिज परिमार्जन या कुछ भी करते हैं, उसमें बहुत सारी त्रुटियां रह जाती है। तो हमने अभी एक शुरू किया है परिमार्जन प्लस पोर्टल, यानी किसी किन्हीं का भी अगर आप घर बैठे जमाबंदी जैसे वैसे प्रविष्टि जिस पर कि कोई भी त्रुटि रह गया है, कुछ उस पर छूट गया है, तो आप परिमार्जन प्लस पर अप्लाई करके उसका करेक्शन करा सकते हैं। इसके लिए अब ऑफलाइन या फिजिकल जाने की आवश्यकता नहीं है। एक जो सबसे बड़ी समस्या बिहार में थी, दूसरे राज्य में इसको पहले से शुरू किया गया था कि जो सरकारी जमीन है, सरकारी कार्यालय है, सरकारी आवास है, इन सब चीजों का जमाबंदी नहीं होता था, म्यूटेशन नहीं होता था बिहार में। तो राजस्व विभाग ने फैसला लिया है कि सरकारी जमीन की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए एक बहुत बड़ी पहल की है कि राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग एक नया पोर्टल विकसित किया है जिसका नाम है सरकारी भूमि का दाखिल खारिज।
उस पोर्टल का ही नाम है सरकारी भूमि का दाखिल खारिज। इस पोर्टल के माध्यम से सरकार के विभिन्न स्तरों पर हस्तांतरित बंदोबस्त सरकारी भूमि, अधिग्रहित रैयती भूमि की जमाबंदी कायम करने की व्यवस्था की गई है। और नए पोर्टल पर जो है इसका लिंक विभाग के website Bihar Bhumi dot Bihar dot gov government dot in पर उपलब्ध है। यानी सरकारी भूमि के दाखिल खारिज की पूरी व्यवस्था ऑनलाइन कर दी गई है। नहीं तो होता क्या था कि सरकारी भूमि पर कोई इंक्रोच कर लेता था और बाद में वहां के पदाधिकारियों के पास उसका कोई कागजात नहीं होता था, और जिसके चलते हम कोर्ट में हार जाते थे। तो अब अगर ये पोर्टल पर रहेगा और सारे सरकारी भूमि का पोर्टल पर म्यूटेश ये, ये जमाबंदी रहेगा तो हमारा सरकारी भूमि का कोई लूट या कोई जमीन माफिया उसको कब्जा नहीं कर पाएगा। इसके साथ साथ हमने जो फैसला लिया है कि अब कोई भी वाद विवाद, क्योंकि लॉ एंड ऑर्डर का प्रॉब्लम होता है, लोग को सिविल सूट में कोर्ट में जाना पड़ता है और सिविल सूट का मतलब है कि दादा ने केस किया तो पोता को जजमेंट मिलेगा, यानी 15 से 20 साल सिविल सूट में कोर्ट में लग जाता है। इतनी लंबी सिविल सूट की न्यायिक प्रक्रिया है, इसलिए हमने फैसला लिया है कि अब ऐसी व्यवस्था की जाए कि लोगों को कोर्ट जाने की जरूरत नहीं पड़े, क्योंकि जब हमारी न्यायिक प्रक्रिया है और न्यायिक प्रक्रिया में लेवल है कि पहले सीओ सुनवाई, फिर एलआरडीसी, फिर एडिशनल कलेक्टर, फिर कलेक्टर, फिर कमिश्नर, तो इनको इसी न्यायिक प्रक्रिया में ही उनको सेटिस्फैक्शन हो, प्रॉपर जजमेंट मिले, जिससे कि लोगों को सिविल सूट में जाने की जरूरत नहीं पड़े। और इसके लिए हमने जो है आदेश किया है कि 90 दिन में किसी भी परिस्थिति में कोई भी वाद विवाद का निराकरण पदाधिकारी को करना होगा। हमने तिथि तय कर दी है कि 90 दिन। दाखिल खारिज आवेदनों को अंचल अधिकारी, राजस्व अधिकारी के द्वारा बड़ी संख्या में अस्वीकृत कर दिया जाता है। उसके पीछे उसका कोई न कोई कारण होता है और उस कारण के साथ साथ एक कारण भ्रष्टाचार भी होता है कि अस्वीकृत कर दो, उसके बाद वो ऑफिस में दौड़े और फिर जो है लेन देन की व्यवस्था शुरू हो। और ये व्याप्त भ्रष्टाचार जो राजस्व विभाग में अंचल कार्यालय और निचले स्तर पर है, इसको दूर करने के लिए हमने फैसला लिया है कि जो अस्वीकृत किया जाएगा सीओ के द्वारा किसी भी आवेदन को, तो उनको अधिकार होगा कि पहले वो आवेदक के बातों को सुने, उनके पक्ष को सुने और सुनकर उसको पोर्टल में डाले।
और वो पोर्टल में डाला जाएगा कि आवेदक ने अपने पक्ष में क्या कहा है, तभी वो अस्वीकृत कर सकता है, जिससे कि अगले न्यायिक प्रक्रिया जो एलआरडीसी का कोर्ट है, एडिशनल कलेक्टर का कोर्ट है, उनको ये नहीं कहा जाए कि आपने तो ये पेपर दिया ही नहीं था, आपने तो ये बात कहा ही नहीं था, इसलिए हमने रिजेक्ट कर दिया, जबकि रिजेक्ट करने के पीछे भ्रष्टाचार भी एक कारण होता है। इसीलिए इस पर कैसे नकेल कसा जाए, इसकी चिंता हम लोगों ने करके ये व्यवस्था किया है। और सारी प्रक्रिया अब ऑनलाइन, पहले जमीन के मापी के लिए फिजिकल जाके रसीद कटाना पड़ता था और अमीन जो है अलग-अलग एक, एक बार उससे भ्रष्टाचार करता था, फिर दूसरे से कर लेता था। अब जो है ई मापी की व्यवस्था हम लोग कर दिए हैं और उसके लिए ई मापी पोर्टल भी स्टार्ट हो गया है। अब कोई भी अपना जब अप्लाई करेंगे तो उनको उसका मापी और गूगल मैपिंग की भी व्यवस्था हम लोग इस पर कर रहे हैं। इसके साथ-साथ कई राजस्व कर्मचारियों के बारे में शिकायत मिला था कि वो बरसों से एक ही अंचल में जमे हुए हैं, 20-20 साल से, 25-25 साल से एक एक राजस्व कर्मचारी वहां का।
तो आपने दिलीप कुमार जायसवाल को सुना, उनका साफ तौर पे यही कहना था कि जो जिस तरीके से लोगों में जो ये देरी लगती थी कि जमाबंदी में या बंदोबस्ती में जिस तरीके से और दाखिल खारिज में जो समय लगता था, अब वो समय नहीं लगेगा। हम लोगों ने पोर्टल को भी लॉन्च किया है। अब जो है नब्बे दिनों में जो है दाखिल खारिज होगा। साथ ही साथ जो पुराने दस्तावेज हैं उनको जो है अब वरीय अधिकारी सर्वेक्षण करेंगे, जाँच करेंगे, उसके बाद ही उसका जो है दाखिल खारिज या मोटेशन करा पाएंगे। ऐसे में कहीं ना कहीं अब जो धोखाधड़ी करने वाले लोग हैं उनको अब सावधान होने की ज़रूरत है, क्योंकि अब भूमि एवं राजस्व मंत्रालय से जो है माफिया राज खत्म करने वाले हैं। उन, उनका साफ तौर पे यह भी कहना था, अभी जिस तरीके से माहौल बना हुआ था भूमि एवं राजस्व मंत्रालय में कि माफियाओं का चरम सीमा पर जो है उपयोग किया जाता था, माफियाओं जो अ, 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 और मर्यादित होकर के जो है लोगों से वसूली करते थे, लेकिन अब वो नहीं होगा। और साथ ही साथ जो दस हज़ार बहाली है, और बिहार सरकार का एक ही नीति है लोगों को रोजगार देने का, साथ ही साथ दस हज़ार बहाली हमारे अ, मंत्रालय में मिला है। अब कहीं ना कहीं लोगों को राहत मिलेगी। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आपकी क्या प्रतिक्रिया होगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। सहयोगी सूरज के साथ प्रिंस मिश्रा, पटना। धन्यवाद।